आज हम आपके लिए एक बहुत अच्छी जॉब recruitment लेके आ रहे हैं। ये निकल के आ रही है टाटा कंसल्टिंग इंजीनियरिंग लिमिटेड की तरफ से, यानी कि टाटा की तरफ से। यहाँ पे से देखिए मल्टीपल जॉब पोस्ट के लिए recruitment लेके आ रहे हैं। बहुत सारी पोस्टें हैं जिसके लिए डिप्लोमा, B-tech, Mtech हर कोई अप्लाई कर सकता है। सारी की सारी आपकी रेगुलर जॉब है, परमानेंट जॉब है, ऑल ओवर इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। कोई एग्जाम कोई फीस नहीं रखी गई है। तो अगर आप लोग इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसका selection procedure, job location, last date, इसी के अलावा टर्म्स एंड कंडीशंस, हर चीज़ मैं आपको यहाँ पे डिटेल में समझाऊंगा। So friends, welcome to my channel civil engineering destination and ISO certified channel. हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे जॉब अपडेट्स लाते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग कर सकते हैं, और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो भी कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, मेरे आप सबसे एक गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए। हम जो आपके लिए रेगुलर जॉब अपडेट्स लाते हैं, कोर्सेज लाते हैं, वेबिनार लाते हैं, इन सब का मोटिवेशन हमें आप ही के सपोर्ट से मिलता है। तो प्लीज़ जो हमारा टारगेट है वन लाख सब्सक्राइबर, उसे हमें अचीव करने में जल्द से जल्द हेल्प करिए। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करिए, ठीक है। और फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि दिवाली आने वाली है, तो इस दिवाली के शुभ मौके पे civil guruji की तरफ से आपके लिए एक बहुत अच्छा प्रोग्राम लाया जा रहा है। यहाँ पे बेसिकली आपके लिए एक वर्कशॉप लाई जा रही है, जहाँ पे आपको इंटरव्यू को कैसे अटेंड करना चाहिए, समझना कैसे चाहिए, इसी के अलावा जो आपका इंटरव्यूअर है उसके माइंडसेट से कैसे कोई भी इंटरव्यू क्रैक किया जाता है, ये चीज़ सिखाई जाएगी, जो कि प्रॉपर फ्री में चलने वाली है। इसका देखिए कोई भी आपसे एक भी रुपया पैसा चार्ज नहीं करेगा। तो अगर आप कोई भी इंटरव्यू में जाते हैं, सिलेक्शन नहीं होता है, या फिर अगर अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, तो आप यहाँ पे ज़रूर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। ये जो आप देख सकते हैं, जो civil guruji के जो फाउंडर है पुष्पेंद्र जी, ये खुद आपको आके पढ़ाएंगे प्रॉपर। यहाँ पे आ, बस 800 फ्री टिकट्स ही अवेलेबल है। ये आपका थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को दोपहर के 12 बजे से लेके आ, दो बजे तक चलने वाला है। तो जो लोग यहाँ पे चाहते हैं as soon as possible participate कर सकते हैं, और ये आपका लाइव प्रोग्राम रहेगा, ठीक है। अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो इसकी सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहाँ वहाँ से जाके सीधे एनरोल कर सकते हैं। बहुत अच्छा मौका है, इसे छोड़िएगा मत। अब बात कर लेते हैं सीधे आज की recruitment के बारे में। तो देखिए ये निकल के आ रही है टाटा कंसल्टिंग इंजीनियरिंग लिमिटेड की तरफ से। अब टाटा एक देखिए बहुत ही बड़ा और फेमस नाम है, इस कंपनी को किसी भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, हम सब इस कंपनी को भली भांति जानते हैं। बहुत सारे लोगों का यहाँ पे ड्रीम जॉब भी होता है, किसी गवर्नमेंट जॉब से यहाँ पे जॉब लगना कम नहीं है। आ, सबसे अच्छी बात है कि देखिए टाटा के जॉब काफ़ी अच्छी है, सैलरी पैकेज भी काफ़ी अच्छा है और जो बेनिफिट्स देती है वो भी किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय के इक्विवेलेंट ही देती है। तो यहाँ पे जॉब लगना सरकारी नौकरी के लगने के बराबर ही है। इसी के अलावा एक और बात है कि देखिए टाटा के नाम पे फ्रॉड भी बहुत होता है। मेरे पास हर एक दिन में या फिर ती, तीसरे दिन में एक मेल आता है, एक मैसेज आता है कि सर फला फला कंपनी ने मुझे टाटा के नाम पे एक अपॉइंटमेंट लेटर भेजा है, प्लीज़ इसे एक बार देख लीजिए। और वो मैक्सिमम टाइम फेक होते हैं। टाटा कभी भी देखिए हायरिंग के नाम पे आपसे एक भी रुपया चार्ज नहीं करती है, किसी को भी एक भी रुपया मत दीजिएगा। अगर आप देते हैं तो इसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं होगा, ये बात मैंने आपको पहले ही बता दी है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे आपको जाके इनके करियर सेक्शन में चले जाना है, इस तरह का कुछ पेज खुल के आ जाएगा। आप देख सकते हैं कितनी सारी वैकेंसी यहाँ पे निकल के आ रही है। आ, आप देख सकते हो यहाँ पे आप डिसिप्लिन के हिसाब से चूज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आप अगर आर्किटेक्चर वाले हो तो आप यहाँ पे अपने लिए चूज कर सकते हो। यहाँ पे फिर आप केमिकल वाले हो तो आप चूज कर सकते हो। इलेक्ट्रिकल वाले भी यहाँ पे अपने लिए चूज कर सकते हैं। यहाँ पे जो हमारे मतलब की वैकेंसी आ रही है वो है सिविल की। सिविल में आप देख सकते हैं कितनी सारी वैकेंसी है। कुल मिला के तीस पोस्टों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसकी क्वालिफिकेशन में अलग-अलग लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं। कुछ में बीई बी टेक है, कुछ में बीई है, कुछ में डिप्लोमा मांग लिया गया है। लोकेशन आप देख सकते हैं, किसी की सूरत रहने वाली है, किसी की कोलकाता है, किसी की वडोदरा है, अपने हिसाब से देख सकते हैं। और यहाँ पे एक्सपीरियंस भी लिखा हुआ है कि कितना एक्सपीरियंस मांगा गया है। आ, हम यहाँ पे बात कर लेते हैं मिनिमम टू मैक्सिमम एक्सपीरियंस को लेके। तो देखिए सबसे जो कम एक्सपीरियंस की यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ रही है वो आ रही है I B U engineer geotech, एक से लेके छह साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। यहाँ पे एम टेक और बी टेक वाले दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। जब आप इस पे क्लिक करते हैं इसकी पोस्ट खुल के आ जाएगी, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। लोकेशन सूरत मैंने बता दी है। एज लिमिट बाईस से लेके पच्चीस साल। क्वालिफिकेशंस में देखिए एम टेक मांग लिया गया है। यहाँ पे ब्रैकेट में फिर लिखा है मास्टर इंजीनियरिंग या फिर बैचलर इन, इन इंजीनियरिंग और करके लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए बीटेक और एमटेक वाले दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। बाकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी के अलावा की स्किल्स यहाँ पे जो आपके पास होना चाहिए, जियोटेक इंजीनियरिंग की जानकारी, यानी कि जो सॉइल मैकेनिक्स होती है, जियोटेक यानी कि हमारा सॉइल मैकेनिक्स ही होता है। सॉइल की जो टेस्टिंग होती है, सॉइल की नॉलेज यहाँ पे आपको बेसिकली होनी चाहिए। एक साल का अगर एक्सपीरियंस है रेलवेज में, मेट्रो में, ब्रिजेस में, फ्लाईओवर में, वायाडक्ट में, हाईवे टनल्स में, तो आप लोग यहाँ पे जा सकते हो, ठीक है। अगर रेल या मेट्रो में एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी। ये हमारी पहली पोस्ट है। आ, फिर जो हमारी नेक्स्ट पोस्ट निकल के आ रही है वो यहाँ पे आप देख सकते हो डिप्लोमा वालों के लिए है, I B U CAD draughtsman की वैकेंसी है। यहाँ पे भी अगर आपने डिप्लोमा इन सिविल या फिर I T I in civil draughtsman कर रखा है तो यहाँ पे एलिजिबल हो। एज लिमिट अगेन बाईस से लेके अट्ठाईस साल, लोकेशन सूरत रहने वाली है। बाकी आ, फिर इसकी आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं और यहाँ पे जो आपके की स्किल्स है, बेसिकली AUTOCAD आना चाहिए, ड्राफ्टिंग एंड ड्राइंग आना चाहिए, आप इस पोस्ट में यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ये यहाँ पे डिप्लोमा वालों के लिए पोस्ट है। इसी के अलावा फिर आप देख सकते हैं ये हमारी सबसे लीस्ट एक्सपीरियंस की वैकेंसी है। फिर आप कुछ और देख सकते हैं, पीएमसी इंजीनियर है, यहाँ पे बीई बीटेक इन मांग लिया गया है, यहाँ पे भी बीई बीटेक मांग लिया गया है। लोकेशन इसकी अगेन सूरत रहने वाली है। क्वालिफिकेशन आप देख पा रहे हो, बीई बीटेक में एक से तीन साल का एक्सपीरियंस है, डिप्लोमा में दो से पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे आपसे मांग लिया गया है। फिर अगेन और भी हमारी वैकेंसी है, पीएमसी एमईपी इंजीनियर की यहाँ पे वैकेंसी है, यहाँ पे भी again BE BTech in civil वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो इतनी सारी वैकेंसी है, अपने हिसाब से सबको आप विजिट कर सकते हैं। सबकी लास्ट डेट देखिए लिखी गई है, कुछ की last date thirty first of December है और कुछ की लास्ट डेट थर्टी नवंबर 2021 रखी गई है। जिस भी पोस्ट में भी आप अप्लाई करना चाहते हैं वहां पे आप नीचे जा सकते हैं और यहाँ पे देखो लिख के आ रहा है अप्लाई फॉर this position. जैसे ही आपको इस पे क्लिक करना है एक ऐसा फॉर्म खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम, first name, middle name, last name, highest qualification जो भी है आपकी, डिप्लोमा है, बीटेक है, डिसिप्लिन जिससे भी बिलोंग करते हैं, civil, electrical, mechanical, contact number, mail ID, date of birth, फिलहाल कहीं एम्प्लॉय है या नहीं है, जो आपका करंट एम्प्लॉयर है, आपको कितनी सैलरी मिल रही है, एक्सपीरियंस कितना है, लोकेशन, सीवी अपडेट करके ये टेक्स्ट को यहाँ पे लिख के आपको यहाँ पे बेसिकली सेंड कर देना है, ठीक है। और देखिए मैं आपसे फिर आ, कह देना चाहता हूँ, टाटा कभी भी किसी से एक भी रुपया चार्ज नहीं करती है, तो प्लीज कोई भी यहाँ पे एक भी रुपया मत दीजिएगा। बहुत ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है टाटा के नाम पे, टाटा खुद इस बात को मानती है। तो प्लीज़ देखिए, अगर आप लोग किसी को अपना पैसा देते हैं उसकी कोई भी जिम्मेदारी नहीं रहने वाली है। ये बात मैंने आपको दो बार साफ-साफ बता दी है। बाकी जो लोग चाहते हैं आप as soon as possible apply कर दें। आपकी सुविधा के लिए मैंने इसे अपनी वेबसाइट पे अपडेट कर दिया है। आपको हमारी वेबसाइट के प्राइवेट जॉब के सेक्शन में जाना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं टाटा कंसल्टिंग लिमिटेड, ये आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन और वेबसाइट दोनों का ही लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आप उस पर जाके क्लिक कर लेना। जैसे ही आप क्लिक करोगे आप इस पेज पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। अपने हिसाब से आ, आने के बाद यहाँ पे आप इसको व्यू कर सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने हिसाब से फॉर्म भी भर सकते हैं। तो बहुत अच्छा मौका है, जो लोग चाहे अप्लाई कर दें। वैसे ही सिविल के अलावा मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल के लिए भी वैकेंसी आ रही है, वो लोग चाहते हैं तो अपने हिसाब से देख सकते हैं, वो भी इनका भी खैर सेम प्रोसेस ही रहने वाला है। एक्सपेक्टेड सैलरी का कुछ अभी क्लियर नहीं है, सैलरी शुरू में कम ही रहेगी बट टाइम के साथ सैलरी बढ़ जाएगी। और इसी के अलावा हमारा वेबिनार भी शाम को चल रहा है। अगर आप स्टैट प्रो सीखना चाहते हैं तो आप स्टैट प्रो भी सीख सकते हैं, आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। हमारी तीन तीन क्लासें ऑलरेडी हो चुकी हैं, चौथी क्लास आज शाम को है जहां पे आपको शियर वॉल यानी कि लिफ्ट वेंट को डिजाइन करना सिखाया जाएगा। हमारा यूट्यूब पे प्रोग्राम लाइव चल रहा है, यहाँ पे अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, लिंक सीधे आपको डिस्क्रिप्शन में इसका मिल जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए भी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई है इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। So thank you and God bless all of you.